हेलो दोस्तों, मैं सुनील विश्वकर्मा आज फिर से करंट अफेयर का वीडियो लेकर आए हैं दोस्तों। तो वीडियो को प्रश्न बताने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट करते हैं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, साथ में बेल आइकन जो दबाएं जो कि टाइम टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, और मेरे फेसबुक पेज को भी दोस्तों फॉलो करें। चलते हैं दोस्तों प्रश्न का पहला प्रश्न क्या बोल रहा है। पहला प्रश्न है कि विश्व जल सप्ताह 2024 का विषय क्या है। तो क्या है दोस्तों इसका विषय? तो विषय का नाम है कि सीमाओं को जोड़ना। क्या? सीमाओं को जोड़ना और शांतिपूर्ण और टिकाऊ भविष्य के लिए जल। यह जो है विश्व जल सप्ताह 2024 का थीम रखा गया है। ठीक है दोस्तों, यह जो सप्ताह का कार्यक्रम होता है, विश्व जल सप्ताह 2024 का जो कार्यक्रम हुआ, ये 25 से 29 अगस्त के बीच में किया गया। कब से? 25 अगस्त से 29 अगस्त के बीच में किया गया। दोस्तों इसका आयोजन किस किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका आयोजन जो होता है स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट के द्वारा जल सप्ताह का आयोजन किया जाता है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है कि हाल ही में समाचारों में देखा गया कि माउंट किलिमंजारो, माउंट किलिमंजारो किस देश में स्थित है दोस्तों? तो किस देश में स्थित है? तो वह है तंजानिया में है। कहाँ? तंजानिया में है। ठीक है दोस्तों, माउंट किलिमंजारो के बारे में बता देते हैं कि माउंट किलिमंजारो की जो ऊंचाई है पाँच हज़ार आठ सौ पंचानवे मीटर। कितना? पाँच हज़ार आठ सौ पंचानवे मीटर है। अगर फीट में बात करते हैं तो उन्नीस हज़ार तीन सौ इकतालीस फीट इसकी ऊंचाई है। ठीक है दोस्तों, यह जो है अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी है। कहाँ की? अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी है। ठीक है दोस्तों, तंजानिया के बारे में आपको दोस्तों बताते हैं कि तंजानिया के बारे में बताते हैं कि तंजानिया की राजधानी जो है डोडोमा जो है तंजानिया की राजधानी है। यहाँ के प्रधानमंत्री का नाम है कासिम मजालिवा। कासिम मजालिवा जो है यहाँ के प्रधानमंत्री का नाम है और राष्ट्रपति है सामिया सुलूहू हसन यहाँ के राष्ट्रपति हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसे नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया दोस्तों? तो किसे किया गया है? तो उनका नाम है श्रीनिवासन, बी श्रीनिवासन। बी श्रीनिवासन को नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आपको बताते हैं कि यह नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का स्थापना जो हुआ था 22 सितंबर उन्नीस सौ छियासी को किया था, किया गया था। कब? 22 सितंबर उन्नीस सौ छियासी को किया गया था। इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय नई दिल्ली है। ठीक है दोस्तों, बी श्रीनिवासन जो इनको महानिदेशक बनाया गया है, इसके पहले जो है वो थे अनीस दयाल सिंह। अनीस दयाल सिंह के स्थान पे जो है बी श्रीनिवासन को जो है महानिदेशक नियुक्त किया गया है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है कि हाल ही में समाचारों में देखा गया ईस्टर्न इक्विन इंसेफेलाइटिस किस रोगजनक के कारण होता है? तो किस रोगजनक के कारण होता है दोस्तों? तो यह होता है वायरस के कारण होता है। किसके कारण? वायरस के कारण होता है ईस्टर्न इक्विन इंसेफेलाइटिस। ठीक है, अगला प्रश्न दोस्तों कि हाल ही में किन दो राज्यों ने धार्मिक सर्किट कृष्ण गमन पथ के विकास की घोषणा की है? तो किसने किया दोस्तों? तो यह किया गया है मध्य प्रदेश और राजस्थान के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा? मध्य प्रदेश और राजस्थान के द्वारा किया गया है। ठीक है दोस्तों, आपको दोस्तों बताते हैं कि मध्य प्रदेश के बारे में बताते हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी कहाँ दोस्तों? तो मध्य प्रदेश की राजधानी जो है यहाँ भोपाल है। ठीक है, यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो यहाँ के मुख्यमंत्री के नाम है, यहाँ के मुख्यमंत्री के नाम है मोहन यादव। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? मोहन यादव यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और राज्यपाल कौन है? मंगू भाई छगन भाई पटेल यहाँ के राज्यपाल हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ का पर्यटन स्थल के बारे में बताते हैं दोस्तों। किसको? मध्य प्रदेश के बारे में बोल रहे हैं। मध्य प्रदेश के पर्यटन स्थल के बारे में बताते हैं। यहाँ का पर्यटन स्थल है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान है, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों। दार्शनिक स्थल में आते हैं तो दार्शनिक स्थल में आ जाता है आपका मोती महल हो गया, चित्रकूट हो गया, खजुराहो का मंदिर हो गया, ठीक है, सांची हो गया, मैहर हो गया, उज्जैन हो गया, पंचमढ़ी और शहडोल जो है यह मध्य प्रदेश के अंतर्गत आता है। ठीक है दोस्तों, राजस्थान के बारे में बताते हैं कि राजस्थान की जो राजधानी है ये जयपुर है। ठीक है दोस्तों, जयपुर को जो है गुलाबी नगर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जयपुर को जो है गुलाबी नगर कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, यहाँ के सीएम कौन है? यहाँ के सीएम है भजन लाल शर्मा यहाँ का सीएम है। और राज्यपाल कौन है दोस्तों? तो राज्यपाल का नाम है हरिभाऊ किशन राव बागड़े यहाँ के राज्यपाल हैं। ठीक है, यहाँ के पर्यटन स्थल में आते हैं दोस्तों, तो पर्यटन स्थल में आते हैं केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, भरतपुर जो भरतपुर राजस्थान में है। ठीक है, ढाई दिन का झोपड़ा ये भी राजस्थान में है। ब्रह्मा जी का मंदिर जो पुष्कर अजमेर में पड़ता है दोस्तों, और दिलवाड़ा का जैन मंदिर ये राजस्थान में। ठीक है दोस्तों, अजमेर का जो अजमेर में जो है राजस्थान का हृदय कहा जाता है। अजमेर को क्या कहा जाता है? राजस्थान का हृदय कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सॉरी, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है कि प्रधानमंत्री जन धन योजना, ठीक है, प्रधानमंत्री जन धन योजना 28 अगस्त 2014 को नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू की गई थी, कितने साल में पूरा कर लिया दोस्तों? तो इसका कितने साल पूरा हो गया है? तो यह हो गया है 10 साल पूरा कर लिया है। ठीक है दोस्तों, तो यह जो योजना चालू किया गया था प्रधानमंत्री जन धन योजना 8 अगस्त 2014 को, 28 अगस्त 2014 को शुरू किया गया था। ठीक है, यह जो है 10 साल पूरा कर लिया है। दोस्तों आपको बताते हैं कि इसके जो है प्रधानमंत्री जनधन योजना है, इसका शुरुआत जो है मोदी जी के द्वारा किया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि हिमाचल प्रदेश में महिलाओं के लिए विवाह के न्यूनतम आयु 18 से बढ़ाकर कितने वर्ष कर दिया गया है दोस्तों? तो 18 से बढ़ाकर जो यह कर दिया गया है 21 वर्ष कर दिया गया है। कितने वर्ष? 21 वर्ष कर दिया गया है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आपको बताते हैं हिमाचल प्रदेश के बारे में। हिमाचल प्रदेश के बारे में बताते हैं। हिमाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ है? तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है। यहाँ का सीएम कौन है दोस्तों? तो यहाँ का सीएम है सुखविंदर सिंह सुक्खू, यहाँ का सीएम है, ठीक है। और राज्यपाल है शिव प्रताप शुक्ल, यहाँ के राज्यपाल हैं, ठीक है। यहाँ का पर्वत आते हैं दोस्तों, पर्वत कौन कौन सा है हिमाचल प्रदेश में? तो हिमाचल प्रदेश में है शिवालिक पर्वत है, पीर पंजाल पर्वत है और जास्कर पर्वत जो है आपका हिमाचल प्रदेश में आता है। दर्रे की बात करते हैं तो दर्रा में आता है बारालाचा दर्रा है, ठीक है, पीन पार्वती दर्रा है और चुआरी दर्रा जो है आपको हिमाचल प्रदेश में आता है। झीलें में बताते हैं तो झील में जो आते हैं गोविंद सागर झील जो है यह हिमाचल प्रदेश में आता है। अब बांध में आते हैं दोस्तों तो पोग बांध जो है वह भी हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। अगला प्रश्न है राष्ट्रीय खेल दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय खेल दिवस प्रतिवर्ष जो है 29 अगस्त को मनाया जाता है। कब दोस्तों? 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है, ठीक है दोस्तों। यह खेल दिवस जो मनाया जाता है तो भारत के जो हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद जी के जयंती के उपलक्ष्य में जो है यह राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। किनके उपलक्ष्य में? मेजर ध्यानचंद जी के जयंती के उपलक्ष्य में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में इकसठवीं शतरंज राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप किसने जीता दोस्तों? तो किसने जीता है? तो जीता गया है, यह जीता गया है कार्तिक वेंकट रमन ने। कार्तिक वेंकट रमन ने इकसठवीं इकसठवीं राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप जीता है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों एक इकसठवीं राष्ट्रीय चैंपियनशिप जो हुआ था यह आयोजन हरियाणा शतरंज संघ के द्वारा जो है गुड़गांव के आरपीएस इंटरनेशनल स्कूल में किया गया था। कहाँ किया गया था? आरपीएस इंटरनेशनल स्कूल में किया गया था, जो गुड़गांव में है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में दुनिया में पहली बार कितने देशों ने फेफड़े की कैंसर के टीके का परीक्षण शुरू किया है? तो कितने देश ने किया दोस्तों? तो किया गया है सात देशों के द्वारा जो है, सात देशों के द्वारा फेफड़े के कैंसर के जो है टीके का परीक्षण शुरू कर दिया है। जो कौन कौन देश हैं दोस्तों? वो सातों देश का नाम है यूके है, यूएस है, जर्मनी है, हंगरी है, पोलैंड, स्पेन और तुर्की, ये सात देश हैं। सात देश मिलकर के जो है फेफड़े के कैंसर के टीके का परीक्षण शुरू कर दिया है। दोस्तों आज का प्रश्न यहीं पर समाप्त करते हैं। तो दोस्तों आप लोग से रिक्वेस्ट करते हैं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं जो कि टाइम टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और साथ में फेसबुक पेज को भी दोस्तों आप लोग फॉलो करें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद।